Welcome to my channel. आज मैं आप लोगों को क्लास ट्वेल्व के हिंदी बी का नया सिलेबस क्या है उसके बारे में जानकारी दूंगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका जो क्लास ट्वेल्व का हिंदी बी है उसका न्यू सिलेबस इस तरह है। आपका जो फर्स्ट बुक है उसमें देखिए क्षितिज काव्यखंड जो बुक है उसमें सूरदास पद, इसे आपको कर, करना है। दूसरा चैप्टर तुलसीदास राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, इस चैप्टर को आपको नहीं पढ़ना है। देव सवैया या कवित, इसे भी आपको नहीं पढ़ना है। जयशंकर प्रसाद की आत्मकथा, इसे भी नहीं पढ़ना है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का उत्साह अट नहीं रही है, तो इसमें आपको पढ़ना है, लेकिन उत्साह को पढ़ना है, अट नहीं रही है इस चैप्टर को आपको नहीं पढ़ना है। नेक्स्ट चैप्टर नागार्जुन का ये दंतुरित मुस्कान और फसल, तो इसमें से आपको ये चैप्टर आपको पढ़ना है, लेकिन इसमें से आपको दन, एक यह दंतुरी मुस्कान इसे आपको पढ़ना है तथा फसल को नहीं पढ़ना है। गिरिजा कुमार माथुर का छाया मत छूना, इस चैप्टर को भी आपको पढ़ना है। आठवां चैप्टर ऋतुराज का कन्यादान, ठीक है, तो इसे आपको पढ़ना है। फिर मंगल मंगलेश डबराल, इस इनका जो संगतकार है, इस चैप्टर को आपको नहीं पढ़ना है। दसवां चैप्टर जो गद्य खंड से आता है स्वयं प्रकाश नेताजी का चश्मा, इस चैप्टर को आपको पढ़ना है। राम वृक्ष बेनीपुरी जी का जो है बाल गोविंद भगत, इसे भी आपको पढ़ना है। यशपाल का लखनवी अंदाज, इसे आपको नहीं पढ़ना है। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी का मानवीय करुणा की दिव्य चमक, इस चैप्टर को आपको पढ़ना है। मनु भंडारी एक कहानी यह भी, इसे भी आपको पढ़ना है। महावीर प्रसाद त्रिवेदी जी का स्त्री शिक्षा के विरुद्ध कृतकों का खंडन, तो इस चैप्टर को आपको नहीं पढ़ना है। यतीन्द्र मिश्र का नौबत खाने में इबादत, इस चैप्टर को आपको पढ़ना है। भगत आनंद कौशल्य का संस्कृति, इस चैप्टर को भी आपको नहीं पढ़ना है। व्याकरण एवं रचना भाग में देखिए आपको क्या क्या करना है। संजय संक्षेपण या सार लेखन, मुहावरा एवं लोक उक्तियाँ, संज्ञा सर्वनाम विश्लेषण, शब्द रूप उपसर्ग प्रत्यय, कर्ता ने चिन्ह का प्रयोग, समास इत्यादि आपको करना है। तो व्याकरण में आपको ये सारी चीज़ें करना है। और तो कैसा लगा आज का वीडियो ये कमेंट में ज़रूर बताइए। साथ ही वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि सभी अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।